गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अंतरा व्याकरण एवं रचना कक्षा चार। और बेटा हम पढ़ रहे थे पार्ट तीन, जो कि मैं आपको पूरी तरह से समझा चुकी हूँ। और आज हम इसका अभ्यास कार्य करेंगे। तो क्या करेंगे बेटा, ये रहा आपका पार्ट तीन, ये पूरा समझा चुकी हूँ। अभ्यास कार्य, तो आप अपने निकालो बुक और पेंसिल और किताब में लिखना शुरू करो। सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए। क नंबर, शब्द बनता है किससे बनता है? वर्णों के मेल से। शब्द बनता है वर्णों के मेल से। सार्थक शब्द कहलाता है जिसका कोई अर्थ हो। अर्थ के आधार पर शब्द के भेद होते हैं दो। अर्थ के आधार पर शब्द के भेद कितने होते हैं? दो। अब आप देखोगे बेटा, दिए गए निरर्थक शब्दों से सार्थक शब्द बनाइए। तो इसके लिए हम ल ज जल, लफ फल, मरा राम, तागी गीता, मआ आम, द, स दहश शहद, नीपा पानी, चिली लीची। तो आप लोगों ने देखा कि जब ये शब्द हम पढ़ रहे थे तो हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन जब हमने इनसे सार्थक शब्द बनाए हैं तो ये हमें आसानी से समझ में आ रहे हैं। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। वर्णों के मेल से शब्द बनते हैं। आपको ऑप्शन भी दिए हैं, इनमें से आपको बताना है। शब्द बनते हैं, जिन वर्णों का अर्थ होता है वही शब्द कहलाता है। अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं। अर्थ के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं। जिन शब्द का अर्थ नहीं होता वे निरर्थक शब्द कहलाते हैं। इस तरह से आप टिक करोगे बेटा और लिखोगे। प्रश्नों के उत्तर दीजिए। शब्द कैसे बनते हैं? तो आप लोग लिखोगे उत्तर में आज की डे और डेट पार्ट डाल करके कॉपी में लिखना है आपको। ये शब्द कैसे बनते हैं। दो या दो से अधिक वर्णों के सार्थक मेल को शब्द कहते हैं। म प्लस ह प्लस ल महल, को प्लस य प्लस ल कोयल। तो देखा मैंने इन शब्दों को किस तरह से जोड़ा है और हमारा नया शब्द बन गया और जिसका अर्थ भी है। ख नंबर, अर्थ के आधार पर शब्दों को कितने भागों में बांटा गया है? उत्तर, अर्थ के आधार पर शब्दों को दो भागों में बांटा गया है, एक सार्थक शब्द, दूसरा निरर्थक शब्द। ग नंबर, सार्थक शब्द किसे कहते हैं? उत्तर, ऐसे शब्द जिनका कोई न कोई निश्चित अर्थ निकलता है वे सार्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे किताब, अस्पताल व कुर्सी आदि। क नंबर, निरर्थक शब्द किसे कहते हैं? ऐसे शब्द जिनका कोई निश्चित अर्थ नहीं निकलता है निरर्थक शब्द कहलाते हैं, जैसे बताकी, अस्पताल व बुरकी आदि। तो आपको इसमें कुछ भी समझ में नहीं आया, तो ये जो शब्द हैं वो निरर्थक शब्द हैं।
इसके बाद देखो बेटा आपका नीचे का रचनात्मक कार्य, दिए गए स्थानों को, शब्दों को उनके स्थान पर लिखिए, सार्थक और निरर्थक। तो मोर, और मोर का क्या दे रखा है इसमें? गलत शब्द, निरर्थक शब्द, बोर। औरत, औरत का रौत, लोमड़ी वोमड़ी, बंदर वंदर, किताब तानकी तापकी, आदमी वादमी, ये ब है। तो ये आपको सारा कार्य अपनी किताब भी फिल करनी है और प्रश्न उत्तर कॉपी में करने हैं। तो आज आपका काम है कार्य पूर्ण करें व पाठ दो, पाठ तीन याद करें। होमवर्क है आज। कार्य पूर्ण करें और पाठ तीन याद करें।